Bihar InShots subscribe button पर क्लिक करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं।
Patna University छात्र संघ चुनाव को लेकर एनडीए गठबंधन में रार साफ देखने को मिल रहा है। अब Rajyapal ने बीजेपी की शिकायत को देखते हुए पीयू के VC से रिपोर्ट तलब कर दी है। बीजेपी ने सीधे तौर पर जदयू के खिलाफ मोर्चा खोलते हुए Rajyapal से सरकारी तंत्र का बेजा इस्तेमाल कर चुनाव को प्रभावित करने का आरोप लगाया है। बीजेपी के आरोपों को देखते हुए Rajyapal ने भी पीयू के VC से रिपोर्ट तलब कर दी है। दरअसल बीजेपी के विधायक नितिन नवीन की अगुवाई में एक प्रतिनिधिमंडल Rajyapal से मिला था, जिसमें जदयू का नाम लिए बिना यह लिखा गया था कि एक दल दबाव बना रहा है और उस दल का राष्ट्रीय पदाधिकारी VC से मुलाकात कर पीयू कैंपस में चुपचाप से चुनाव से पहले उसे प्रभावित करने की कोशिश करता है। आपको बता दें कि सोमवार की देर शाम Prashant Kishor पीयू के VC से गुपचुप मुलाकात करने के लिए पहुंचे थे। बताया जाता है कि यह मुलाकात काफी देर तक चली। बीजेपी का आरोप है कि आचार संहिता लगाने के बाद भी ऐसी मुलाकात को कोई मतलब नहीं बनता। बीजेपी ने यह भी आरोप लगाया है कि सरकारी मशीनरी का बेजा इस्तेमाल कर चुनाव को प्रभावित करने की पूरी कोशिश Prashant Kishor कर रहे हैं। पीके के VC से गुपचुप मुलाकात पर छात्रों ने भी Prashant Kishor पर हमला कर दिया था, जिसमें उनके गाड़ी का शीशा टूट गया और Prashant Kishor बाल बाल अपनी जान बचाकर वहां से भागे।
Bihar InShots subscribe button पर क्लिक करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं।